उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को पत्र लिखकर वर्तमान विषम परिस्थितियों में प्रदेश के एक दशमलव एक तीन करोड़ मनरेगा श्रमिकों को राहत प्रदान करने की मांग की है। साथ ही यह भी मांग की है कि लॉकडाउन की अवधि के दौरान अधिकतम 100 दिवस की सीमा तक मनरेगा मजदूरों को प्रतिदिन प्रति व्यक्ति पूरी मजदूरी का भुगतान दिया जाए। पायलट ने बताया कि मनरेगा ग्रामीण श्रमिकों की जीवन रेखा है और लॉकडाउन के कारण दिहाड़ी मजदूर, लघु सीमांत किसान, कृषि श्रमिक और निर्माण श्रमिक सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। पायलट ने पत्र में यह भी उल्लेख किया है कि लॉकडाउन के चलते मनरेगा के क्रियान्वयन की चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में योजना के तहत पर्याप्त राशि उपलब्ध होना अति आवश्यक है। अतः प्रदेश की सामग्री मद की बकाया राशि 310 करोड़ रुपए जारी करने के साथ ही अतिरिक्त राशि भी तत्काल उपलब्ध करवाई जाए।